शाहिद कपूर ने कर दिया है साफ कि कंगना और उनके बीच नहीं है कोई विवाद काफी दिनों से खबरे थी कि शाहिद कंगना के बीच रंगून की शूटिंग के दौरान से ही चल रहा है कोल वॉर खबरे तो यहां तक थी कि शूटिंग के बाद ये दोनों एक दूसरे की तरफ देखते भी नहीं हैं और सीन खत्म करते ही अपनी अपनी वैनिटी वैन में चले जाते थे इन खबरों के बाद खबर आई थी कि दोनों साथ में रंगून का प्रोमोशन भी नहीं करेंगे लेकिन दिपिका की फिल्म ट्रिपल एक्स दे जैंडर केज के प्रीमियर के मौके पर शाहिद ने साफ किया कि उनके और कंगना के बीच कोई भी विवाद नहीं है नहीं है प्रीमियर का नहीं है, लोई यहलत नाद हम रह टतए है मीशने लॉबाज कि अलबर किस्ट आई, किसे ख pig किनłe भी र्रीमियर केन् ब्रहOUGHा है कि इन से ब defensive है इन दिए कि अप्ति ऴॉब्हाद लॉबआं वहाद कि उनकित si तो अबर egent Canal et Nats दिपिका की फिल्म पर पहुंचे शाहिद ने दिपिका की भी जम कर तारीफ की शाहिद ने कहा कि दिपिका हर फिल्म के साथ बहतर होती जा रही है शाहिद की फिल्म पर पहुंचे शाहिद ने दिपिका की भी जम कर तारीफ की शाहित को देख कर लग रहा था उनका ये लुक पदमावती में नजर आएगा लेकिन इस बारे में पूछे जाने पर शाहित का ये आंसर था वेल आपको बता दे कि शाहित के लिए 2017 काफी खास रहने वाला है क्योंकि इस साल उनकी दो बड़ी फिल्में रिलीज होने वाली हैं अगर दोनों फिल्में चल निकली तो शाहित की गिंती सूपर स्टार्स की लिस्ट में होने लगेगी NMF News के रिपोर्ट